हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे रिष्टी किसे कहते हैं, व्हाट इज़ द मिसचीफ, इसके बारे में आज बात करेंगे और बड़ी सिंपल लैंग्वेज में सिंपल एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगी कि रिष्टी क्या है और इसके लिए क्या पनिशमेंट है। तो बात करते हैं विद एग्जांपल। रिष्टी उसे कहते हैं जब आप किसी की प्रॉपर्टी को, किसी की संपत्ति को उसको नष्ट कर देते हैं या उसको नुकसान पहुंचाते हैं। किसी व्यक्ति की संपत्ति को नुकसान पहुंचाना या उसे नष्ट कर देना, डिस्ट्रॉय कर देना, उसे कहते हैं रिष्टी। रिष्टी में फर्स्ट एक्सप्लेशन जो है वह कहती है कि ये आवश्यक नहीं है कि आपने जिस व्यक्ति की प्रॉपर्टी समझ के उसकी प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया या उसे नष्ट किया तो आपने रिष्टी नहीं की, वो किसी और दूसरे व्यक्ति की प्रॉपर्टी थी तो आप रिष्टी नहीं करते। नहीं, प्रॉपर्टी किसी की भी हो, आपने इंटेंशनली उस प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया है, उसे नष्ट किया है, तो उस केस में आप जो पनिशेबल हो वह है रिष्टी के, मिसचीफ के। ये जो सेक्शन है वह सेक्शन 425 है आईपीसी भारतीय दंड संहिता का सेक्शन 425 में बताया गया है रिष्टी के बारे में, और इसमें जो 440 तक में बताया गया है रिष्टी किस किस तरह की रिष्टी पे क्या क्या पनिशमेंट होगी। तो एग्जाम्पल लेते हैं कि आप मान लीजिए किसी का बर्फ़ का घर है जहाँ वो बर्फ़ रखता है और मार्केट में बेचता है, और आपने उसको नुकसान पहुंचाने के लिए, उस व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने के लिए उसके जो बर्फ़ घर था उसमें आपने पानी छोड़ दिया जिससे कि उसकी सारी बर्फ़ जो है पिघल गई। तो उस केस में आपने उस व्यक्ति को बर्फ़ पिघलाकर, उसकी सारी बर्फ़ पिघलाकर उसको नुकसान पहुंचाया, तो आपने क्या करा, रिष्टी करी। रिष्टी अगर कोई प्रॉपर्टी नष्ट करना या उसको नाश कर देना, नष्ट कर देना, या उसकी जो मूल्य है, जो उसकी उपयोगिता है उसको नष्ट कर देना, यह सब रिष्टी के अंतर्गत आता है। जैसे कि आपने, आपकी कोई फ्रेंड है, आपने उसको नुकसान पहुंचाने के लिए उसकी ये सोने की अंगूठी है वो नदी में फेंक दी, तो आपने क्या करा, आपने रिष्टी की है, आप इसके लिए पनिशेबल हो।
नेक्स्ट आप एग्जाम्पल लीजिए कि एक आपके पड़ोसी के पास एक घोड़ा है, आपने अपने पड़ोसी को नुकसान पहुंचाने के लिए उस घोड़े को किस, उसका पड़ोसी के घोड़े को नुकसान पहुंचाने के लिए कि जिससे कि वह काम ना कर सके उस पड़ोसी का, तो उसके पैर में गोली मार दी, तो और वह लंगड़ा के चलने लग गया, वह काम के लिए नहीं रह गया, तो आपने क्या किया, रिष्टी की। तो रिष्टी के बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जिससे कि आप रिष्टी को समझ सकते हैं। मुझे लगता है कि आपको रिष्टी समझ में आ गई होगी कि रिष्टी क्या है। और एग्जाम्पल हम ले सकते हैं कि आपने किसी के डॉक्यूमेंट्स को या इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स जो हैं उसके, उसको जला देते हो, तो आपने क्या किया, रिष्टी की। या आप किसी ने कोई उधार पे बाइक ली है और वह आप उस बाइक को ख़राब कर देते हो, जिससे कि उस पे जो ऋण है, जो उसने बाइक उधार पे ली है, वह उसे नहीं चुका पाता और आप उसको ए, कहते हैं उसकी बाइक को भी नुकसान पहुंचा देते हैं, तो आपने क्या करी, रिष्टी की, तो आप रिष्टी के दोषी होंगे। लेकिन हर छोटी छोटी चीज़ पे कि आपने किसी के प्लॉट से मिट्टी निकाल ली, थोड़ी सी मिट्टी निकाली है और कोई आप पे रिष्टी का नियम लगा दे, रिष्टी का सेक्शन लगा दे कि आपने उसके प्लॉट से थोड़ी सी मिट्टी निकाली है, तो जो कोर्ट है वो कहती है इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों को रिष्टी के अंतर्गत नहीं आएगा। आपने बहुत ज़्यादा निकाल ली है तो उस केस में कि आपको उसने उसका ग्राउंड ही पूरा खाली कर दिया है, काफ़ी नीचे कर दिया है, तो उस केस में आप रिष्टी के अंतर्गत आओगे। रिष्टी के लिए पनिशमेंट जो है वह तीन माह, तीन महीने से लेकर दस साल तक की है। तो इसमें अलग-अलग दिया गया है, जो सेक्शन 425 से लेके 440 तक है, तो उसमें अलग-अलग बताया गया है कि रिष्टी के लिए कौन-कौन सा दंड किस-किस चीज़ के लिए है। जैसे कि आप नॉर्मल रिष्टी करते हैं, इस तरीके से रिष्टी करते हैं, तो आप तीन माह महीने की सज़ा आपको होगी और जुर्माना, या दोनों से दंडित किया जा सकता है। लेकिन आप किसी ऐसे जानवर को मार देते हैं जो इसकी कीमत कम है, तो उस केस में आप जो है दो साल तक के जुर्माने से दंडनीय होंगे। यदि आप किसी के घर में, किसी के घर या उसकी दुकान को आग लगा देते हैं या कोई विस्फोटक पदार्थ डाल देते हैं जिससे उसकी पूरी दुकान जल जाती है या घर जल जाता है, और आपने इस तरह की बहुत बड़ी रिष्टी की है, मिसचीफ की है, तो आपको 10 साल तक की सज़ा हो सकती है, संग में जुर्माना या दोनों हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आपको समझ में आ गया होगा मिसचीफ क्या है, किसे कहते हैं, क्या पनिशमेंट है। आपको एक बार इसको पढ़ना होगा जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा कि रिष्टी किस किस चीज़ के लिए कितनी कितनी पनिशमेंट है। ये सारा दिया गया है 425 सेक्शन से लेके 440 तक आईपीसी Indian penal code के। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.